दोस्तों सिरफ एक हफ्ता लगातार काली मिर्च और हल्दी मिला कर खाएं कैंसर, मोटापा, हड़ियों और किसी भी स्किन प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं सिरफ वन वीक में आपको अपने बॉड़ी के अंदर बहुत जादा बदलाव नज़र आ जाएंगे अगर आपको कैंसर की शिकायत है या आप चोहते हैं कि आपको कैंसर ना हो अगर आप मेरे चानल पर नए है तो चानल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि आप लोगों का एक लाइक हमें बहुत जादा मोटिवेट करता है नेक्स टाइम कुछ और बहतर लाने के लिए और आपकी सेहत का खयाल रखने के लिए तो वीडियो को जम कर शेर कर दीजएगा क्योंकि इतनी यूसफुल इंफरमेशन आपकी शेरिंग से बहुत लोगों की जिंदिकी को बहतर बना देगी मेरा काम है वीडियो बनाना इंफरमेशन देना लेकिन उसको हर जगा फैलाना सिरफ और सिरफ आपका काम है तो दिल से करिएगा तो चलिए जानते हैं हल्दी और काले मिर्च खाने के अदभूत फायते हल्दी के बारे में अगर ये कहा जाए कि रसोई में मौजूद ये दवा खाना है तो इसमें कोई शक नहीं क्योंकि ये बिल्कुल सच है हल्दी जहां एक और खाने का स्वात और रंग बढ़ा देती है वहीं इसका उप्योग कई रोगों के इलाज के लिए किया जाता है हल्दी तो अचाग को खूबसूरत बनाने के साथ साथ डाइबेटीस, हिर्दे रोग, मोटापे जैसे कहीं सारे शाररिक समस्याओं का इलाज जड़ से कर देती है वात, पित और कफ तीनों प्रकारों के विकारों को ठीक करने की शक्ती हल्दी में होती है यही वज़ा है कि हल्दी को विविन स्वास्ते सितियों के लिए इलाज करने के लिए हजारों वर्षों से चिकित्सा में इस्तमाल किया जा रहा है ऐसा माना जाता है कि हल्दी को काले मिर्च के साथ जोणने से इसके प्रभाव दुगने हो जाते है अक्सर देखा जाता है कि जादा तर लोग काले मिर्च खाना पसंद करते हैं आपको बता देती हूं कि काले मिर्च स्वास्ते के लिए बहुत अच्छी है हल्दी और काले मिर्च दोनों में प्रमुख सक्रिये तत्व होते हैं जो उनके anti-inflammatory, antioxidant और रोगों से लड़ने वाले गुनों को बढ़ा देते हैं आयोवेट के अनुसार हल्दी में एक शक्तिशाली तत्व होता है जिसे curcuminides कहा जाता है वास्ता में curcumin एक तरह का polyphenol होता है जिसके स्वास्ते के लिए कई फायदे हैं ये एक मजबूत antioxidant है इसमें anti-inflammatory, antibacterial और antifungal गुन है हलाकि curcumin के सबसे बड़ी कमी यही है कि वे शरीर में अच्छी तरह से अफशोर्षित नहीं हो पाता उसको अफशोर्षित करने के लिए हमें जरुत होती है पिपरिन की क्योंकि काले मिर्च में biotic compound है पिपरिन जो मिर्च powder और cayenne paper में पाया जाने वाला सक्रिय घटक है पिपरिन में मतली, सिर्दत और खराब पाचन से राहत दिलाने की शमता होती है और साथ में ये curcumin के अफशोर्षिन को बढ़ाने की शमता रखता है इसलिए अगर आप सिर्फ हल्दी का इस्तमाल करते आ रहे हैं तो इस चीज़ के साथ आप काली मिर्च का इस्तमाल करें तो आपके शरी में दुगना लाव होगा आप बहुत सारी बिमारियों से ऐसे ही बच पाएंगे अब सबसे पहले बारी आती है मोटापे की जो आजकल हम लोगों की बहुत आम समस्या है चाहे हम 10 साल के बच्चे हैं या फिर 60 साल के लेकिन मोटापा हमारे साथ बढ़ता ही चला जा रहा है और कम होने का नाम नहीं ले रहा जिसके लिए हम बहुत जादा डाइटिंग भी करते हैं एकसरसाइस भी करते हैं लेकिन मोटापा हमारा आजटेस रहता है ऐसे में अगर आप हल्दी और काले मिर्श का मिश्रन एक साथ लेंगे और उसमें थोड़ा सा अध्रक आट कर लेंगे और रोजाना सुभा खाली पेट अपने बासी मूग के साथ इसका सेवन करेंगे तो ये आपके शरीर का मेटाबॉलिजम बढ़ाएगा देखे मोटापा कम कैसे होता है उसके पीछे बहुत अच्छा लॉजिक होता है कि हमें अपना मेटाबॉलिजम बढ़ाना है जो हो गया है कमजोर अगर मेटाबॉलिजम हमारा फास्ट हो जाएगा तो जो भी अगर आप एक रोटी भी खा रहे हैं वो आपके डाइजस्ट होगा और जहां आपके शरीन में पहले से फैट है उस चरबी को ये बहुत अच्छे तरीके से पिगलाने का काम करता है तो आपने इस रेमीडी को बनाना कैसे है इस रेमीडी को बनाने के लिए आपने लिना है एक गलास पानी उसको फ्राइंग पैन में डालना है उसमें डालना है आपने चुटकी भर हल्दी चुटकी भर काले मिर्च और थोड़ा सा अद्रक इस मिश्रन को आप गर्मियों मे बासी मू, आपने कोई नॉर्मल पानी नहीं पीना, कोई थूकना नहीं, बासी मू उसी पानी को चाई की तरह सिपसिप करके पीना है आपका वो आधा ग्लास पिया हुआ पानी, आपके शरीर में इतने बदलाव लाएगा, आपका विदिना वीक, इतना वेट लॉस करेगा, आपका डाइडेशन बूस्ट करेगा, कि आप खुद देखकर हैरान हो जाएंगी आप अपने अंदर वो चेंजिस फील कर पाएंगी अब बात करेते हैं अपनी दूसरी और बहुत ही कॉमन बिमारी की हम लोगों को आजकल होने लगा है अथराइटिस, यानी जोडों का दर्थ जोडों का दर्थ अब से पहले सिरफ और सिरफ कब होता था? जब हम जादा उमर के होते थे, पचास के होते थे या साट के होते थे लेकिन आजकल की टाइम में ये समस्या 30 साल में और 25 साल में भी फेस करनी पड़ रही है तो ऐसे में सबसे पहले जरूत है हमें एक अच्छे डाइट की जो हल्दी डाइट हम ना लेकर बाहर का जंक फूट, पाकेट फूट और हम ये सब चीज़ें इंटेक करें हैं तो पहले आप गंत खाने से बचें और अच्छा खाना खाए और दूसरी मेरी सलाह ये है कि आप सुभा हल्दी और काले मिर्च को पानी में उबालें उसके बाद खाली पेट उसका सेवन करें इससे आपका पुराने से पुराना अर्थराइटिस, पुराने से पुराना जोडों का दर्थ, जोडों में सूजन, कोई भी तकलीफ है आपकी joint pains की, कमर दर्थ की, ये सारी चीज़ें जड़ से खतम हो जाएंगी और within a week आपको result आपकी आँखों के सामने होगा आपको खुद फील होना शुरू हो जाएगा कि जहाँ आप चल उतर नहीं पाते थे, वेट उट नहीं पाते थे वहाँ आपको कितना ज़ादा फरक दिखना शुरू हो गया है अब बात कर लेते हैं तीसरी और बहुत ही common problem के बारे में आजकल हम सबको क्या है? खुबसूरत दिखना है हमारे चहरे पर बहुत सारे दाग धब्बे हैं जुरियां समय से पहले आ रही हैं क्यों आ रही है? एक तो अपनी हम तोचवा कर ध्यान नहीं रेते हम stress बहुत जादा लेते हैं उसकी वज़़़से हमें aging आने लगती है और साथ में market में मिलने वाले महंगे महंगे treatment face पे अपने करवाते हैं लाखों पैसा खर्च करते हैं लेकिन जब तक वो treatment आपकी skin पे चलता है सब तक तो आपकी skin फिर भी ठीक ठाक दिखती है लेकिन जैसे उस treatment को लेना बंद करते हैं pills को, medicines को या कोई भी लेप को लगाना बंद करते हैं तो आपकी तवचा उतनी ही बेकार दिखने लगती है तो अगर आप भी अपनी skin के color को enhance करना चाहते हैं pimple, acne को, जुरियों को, जाईयों को जड़ से खतम करना चाहते हैं तो please सुभा उठकर एक ग्लास पानी में वैसे ही जैसे मैंने आपको बताया है हल्दी और काले मिर्च को उबालें और उस पाने को बासी मूँ पीना स्टार्ट करें रोजाना आपको इसका सेवन सिरफ एक महिना करना है उसके बाद आपको 15-20 दिन का gap देना है और दुबारा से इसको शुरू करना है ताकि आपकी बॉड़ी को habit भी ना हो और आपके ये चीज बहुत ज़ादा effect कर सके ये आपके internally आपके क्या करेगी खून को साफ करेगी जब हमारे चेहरे पर जुरियां आती है दाग धबे pimples आते हैं तो हमारा समाख गया तो डिस्टर्ब होता है या फिर हमारा जो खून है उसमें गंड़ी कशल हुने लग जाती है क्योंकि हमारे शरीर में कॉलिस्ट्रॉल बहुत जादा बढ़ जाता है तो उस गंड़ी को ये साफ करेगा और जिससे आपके color जो है, naturally जो आपका रंग है, वो भी निखरना शुरू हो जाएगा Trust me, try करना, जिसकी भी शादी है, या वैसे भी अपने color को enhance करना चाहते हो न, boys and girls ठीक है, और जैसे आपको हल्दी suit करने लगे, तो आप इसकी थोड़ी quantity बढ़ाएं, क्योंकि थोड़ी ज़्यादा quantity लेंगे, तभी आपके और ज़्यादा effect आएगा लेकिन one fourth spoon से उपर हल्दी आपको गर्मियों में intake नहीं करनी, और चुटकी भर आपको काली मिर्च का सेवन करना है, उसमें डालना है, और उबालना है, और बस अब बारी आती है पेट की यानि पाचन तंत्र की, आपको पता है कि अगर हमारा पेट साफ रहेगा, स्वस्त रहेगा, तो जिन्दी की भर हम बहुत सारे रोगों से बच पाएंगे, इसकी दिक्कत को हमें कैसे दूर करना है, हमें इस पानी को रोजाना सुभा खाली पेट पीना है, अब बारी आती है हमारी अगली प्रॉबलम के बारे में, हमारी सांस और दात की बिमारी, सांस और दात की बिमारी में काली मिर्च और हल्दी का सेवन, आप के लिए रामबान औशिदी का काम करेगा, ये दोनों मसाले जो होते हैं, बेक्टीरिया रोधी होते हैं, इसके अलावा इसमें anti-oxidant पाए जाते हैं जो मूँ की दुरगंद को दूर करते हैं और सरदी जुकाम की दिक्कत को भी खतम करते हैं बहुत सारे लोगों के मूँ में से smell आती है smell किसली आती है दो reason होते है या तो उनका पेट खराब होता है या दूसरी चीज़ उनको जुकाम बहुत जादा होता और वो उसके लिए क्या करते हैं डॉक्टर के पास जाते हैं जो जुकाम को दवाने की दवाई तो दे देते हैं लेकिन वो कफ आपके अंदर पनपता रहता है जमता रहता है और जब कफ हमारी छाती में जम जाता है तो वो एक अलग सी बद्बू देता है हमारे मूँ से तो आपकी जो मूँ की स्मेल है आपके कंजेशन को, आपके सर्दी जुकाम को ये हल्दी और काली मिर्च का पानी इतने बड़िया तरीके से ठीक करेगा कि आप खुद देकर हैरान हो जाएंगी और आपकी जो मूँ की स्मेल थी, वो भी बिलकुल साफ हो जाएगी तो दोस्तों, ये थे काली मिर्च और हल्दी के अंगिनत फायते अभी भी बहुत जादा फायते हैं अगर और जादा बताना लगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप लोग कंप्लेइन करोगे इतना लंबा वीडियो क्यों क्योंकि मैं चाहती हूँ आपको उसके बहुत सारे फायदे बताऊं जो हमारे किचन में हैं और आप डॉक्टर्स पर अपना पैसा ना खर्च करते हूँ बलकि अपनी सेविंग करें और लाइफ इंजॉय करें तो प्लीज ऐसी हमेशा खुश रहें टेंशन को दूर भगाएं हमेशा आपके लिए कुछ बहतर लाती रहूंगी आपकी सेहत का थायार रखती रहूंगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई, टेक केर इंट स्टे हिल्दी